Lakhimpur Kheri मामले की आग शांत होती नजर नहीं आ रही है। बीते दिन सुप्रीम कोर्ट की सख्ती के बाद Yogi Sarkar ने कार्रवाई तो शुरू की और दो आरोपियों को गिरफ्तार भी किया गया, लेकिन अभी तक नामजद आरोपी आशीष मिश्रा पुलिस के हाथ से दूर है। अब Yogi की पुलिस उसे पकड़ नहीं पा रही है या पकड़ना चाह नहीं रही है, ये एक बड़ा सवाल है। देखिए ये रिपोर्ट।
Lakhimpur Kheri में हुई इस घटना को पाँच दिन बीत चुके हैं और अब सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद Yogi की पुलिस एक्शन में दिख रही है, लेकिन सियासत थमती नजर नहीं आ रही है। इस बीच केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे और मामले में मुख्य आरोपी आशीष मिश्र मोनू के घर पर नोटिस भेज दिया गया था और आज सुबह दस बजे Crime Branch के सामने पेश होने को कहा गया था, लेकिन बावजूद इसके आशीष पेश नहीं हुआ। इससे पहले आशीष पांडे और लवकुश इन दोनों को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। दोनों घटना में शामिल थे और इसी दौरान यूपी पुलिस की तरफ से आशीष मिश्र को लेकर एक बयान दिया गया था। आईजी लखनऊ रेंज लक्ष्मी सिंह ने कहा था कि पुलिस आशीष मिश्र की तलाश कर रही है, उनसे पूछताछ होनी है। यह बयान हैरान करने वाला था क्योंकि इससे पहले तक आशीष मिश्र लगातार मीडिया के सामने आकर इंटरव्यू दे रहा था, लेकिन अब अचानक वह गायब हो गया। आशीष वाकई में गायब है या पुलिस उसे पकड़ना चाहती नहीं है, ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है। बता दें कि बीते दिन सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई थी, जिसमें Yogi Sarkar को जमकर फटकार लगाई गई थी। आज कोर्ट में केस की मौजूदा स्टेटस रिपोर्ट देने के निर्देश भी दिए थे। कोर्ट ने जानकारी मांगी थी कि इस मामले में अभी तक कितने लोगों की गिरफ्तारी हुई, कितनी एफआईआर हुई और इस घटना का जिम्मेदार कौन है। कोर्ट की इस सख्ती के बाद ही पुलिस एक्शन में दिख रही है और आज फिर कोर्ट में सुनवाई होनी है। db live ki report.